हेलो एंड welcome back दोस्तों। NCERT और दीक्षा लर्निंग ऐप दोनों ही गवर्नमेंट एजुकेशन प्लेटफॉर्म है जो कि आपको free of cost online education provide करते हैं और इन दोनों ने मिलकर के एक कोर्स आज लॉन्च कर दिया है जो कि पूरी तरह से फ्री है, ऑनलाइन है और इसे 100% कंप्लीट करने से आपको certificate भी मिलेगा जो कि एकेडमिक में काम आएगा। सबसे अच्छी बात, इसे कोई भी कर सकता है। इस कोर्स को किस तरह से करना है और इसके साथ ही आप किस तरह से दीक्षा लर्निंग ऐप से और भी कोर्सेज कर सकते हैं, कैसे अकाउंट बना सकते हैं, ये देखेंगे आज के वीडियो में। तो आइए सीखना शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी जिस पर क्लिक करने से आप इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज में अपना नाम दीजिए, आप गेस्ट को हटाकर अपना नाम टाइप कीजिए। इसके बाद रोल दीजिए, मीन्स आप टीचर, स्टूडेंट, ऑफिशियल्स या पेरेंट्स में से एक रोल चूज कीजिए। इनमें ना हो तो अदर चूज कीजिए। फिर स्टेट को सिलेक्ट कीजिए, यहाँ स्टेट मिल जाएंगे सारे। स्टेट की डिस्ट्रिक्ट यहाँ से चूज कर लीजिए। आखिर में सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आपको योगा क्विज पेज मिलेगा। यहाँ ज्वाइन कोर्स का ऑप्शन भी है। यहाँ कोर्स की डिटेल है, जैसे किस क्लास से रिलेटेड हैं आप। यहाँ बेसिक डिटेल्स हैं, जैसे आप 20 जुलाई तक ये कोर्स कर सकते हैं। Certificate क्राइटेरिया है कि 100% कंप्लीशन पर ही certificate मिलेगा और ये NCERT का बनाया कोर्स है। यहाँ आपका अकाउंट बन गया है और यहाँ से आप 13 अलग-अलग भाषा में कोर्स कर सकते हैं। जिस लैंग्वेज को पिक करेंगे उसी में कोर्स और क्विज करने मिलेगा। ये देखिए, क्विज और कोर्स करने के लिए यहाँ ज्वाइन कोर्स पर सिलेक्ट कर दीजिए। पॉपअप विंडो आएगा जहां मेंशन है कि कोर्स को करने के लिए लॉगिन और फिर ज्वाइन कीजिए। हमने लॉगिन पर क्लिक किया। अब लॉगिन पेज आ चुका है, तो यहाँ आप रजिस्टर हियर से यहाँ डिटेल देकर अकाउंट बनाकर लॉगिन कीजिए या फिर जीमेल से डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं आप, यानी जीमेल का ऑप्शन भी है आपके पास। तो साइन विद गूगल पर सिलेक्ट किया तो जीमेल पेज से ईमेल पासवर्ड डालकर साइन इन कीजिए। ऐसा करने से आप टर्म्स के पेज पर हैं। अब सारी पॉलिसी और टर्म्स को पढ़ने के बाद नीचे I agree पर सिलेक्ट कीजिए, फिर कंटिन्यू कीजिए। अब इस पेज में अपना बोर्ड सिलेक्ट कीजिए जिससे पढ़ाई की है या पढ़ाई अभी कर रहे हैं। अपना एक या एक से ज्यादा मीडियम सिलेक्ट कीजिए। यहाँ से क्लास सिलेक्ट करिए, इनमें ना हो तो अदर कीजिए। सब्जेक्ट दे सकते हैं या इसे छोड़ सकते हैं और फिर सबमिट कीजिए। अगले पेज में एक इमेज सिलेक्ट कीजिए जिस रोल में हैं आप, इनमें ना हो तो अदर कीजिए और कंटिन्यू कर दीजिए। अब अगेन ये पेज मिलेगा तो यहाँ नाम दे दीजिए, रोल दीजिए, स्टेट सिलेक्ट कीजिए, स्टेट का डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। अब अगर आपने अदर को सिलेक्ट किया है तो आपको यहाँ से सब रोल सिलेक्ट करना होगा कि आप क्या काम करते हैं। यहाँ सारे रोल दिए गए हैं, उसे सिलेक्ट करना है किसी एक को। यहाँ भी आप अदर को सिलेक्ट कर सकते हैं, पर अगर आपने टीचर, स्टूडेंट, हेड जैसे ऑप्शन को सिलेक्ट किया होगा तो डायरेक्ट अपना ब्लॉक सिलेक्ट करना है इस लिस्ट से। यहां से क्लस्टर को सिलेक्ट कीजिए, मतलब आपके ग्रुप को पिक करना है या आप इसे छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद स्कूल सिलेक्ट कीजिए या इसे भी छोड़ सकते हैं और फिर सबमिट कीजिए।
अगले पेज में जन्म का साल यानी बर्थ ईयर सिलेक्ट कीजिए इस लिस्ट से, आप सबमिट कीजिए। तो सबमिट करते ही आ चुके हैं Quiz और कोर्स के पेज पर। अच्छी बात यह है कि आप दीक्षा लर्निंग पर भी रजिस्टर्ड हो चुके हैं लाइफ टाइम के लिए। तो अब यहाँ ज्वाइन कोर्स पर सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ आ गया कि इनरोल सक्सेसफुली और आपकी डिटेल्स इस विंडो में है। जो डिटेल आपने दी थी वो यहाँ शो हो रही है और यूजर आईडी भी आ चुका है। इस बॉक्स पर सिलेक्ट करके आप शेयर कर सकते हैं या बिना बॉक्स पर सिलेक्ट किए डू नॉट शेयर भी कर सकते हैं। यहाँ आ गया प्रोफाइल सेटिंग सक्सेसफुली। यहाँ कोर्स की प्रोग्रेस भी दिखाई दे रही है और नीचे बैच का डिटेल है और ऊपर यहाँ अब स्टार्ट लर्निंग का ऑप्शन भी आ गया है, इसे सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पॉपअप विंडो में आपका नाम आ रहा है और मेंशन है कि ये नाम certificate पर आएगा कोर्स और Quiz के बाद। तो अगर सही है आपका नाम तो इस बॉक्स को क्लिक करके कंटिन्यू कीजिए। यहां से क्रॉस भी कर सकते हैं, यहां सिलेक्ट किया, कंटिन्यू किया। अब मॉड्यूल लोड हो रहा है और यहां मॉड्यूल प्रोग्रेस आ चुका है। मैंने इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट किया, इसीलिए इंग्लिश में सब कुछ आ रहा है। आप किसी भी भाषा में कर सकते हैं इसे। तो लोड होकर मॉड्यूल आ चुका है। अब आप इस एरो से आगे बढ़ सकते हैं या यहां से मॉड्यूल देख सकते हैं। यहां से फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं। लोड होगा फुल स्क्रीन के लिए। तो एरो से आगे बढ़िए, इससे इंट्रोडक्शन मिलेगा जिसमें एनईपी और योग के बारे में है। एरो से आगे आने पर ऑब्जेक्टिव है, एरो से आगे बढ़े। अब फिर एरो कीजिए। अब यहाँ गाइडलाइंस हैं, एरो को सिलेक्ट किया और नेक्स्ट किया है। अब यहाँ नोट मिलेगा कोर्स का, फिर एरो को सिलेक्ट कीजिए। इसी तरह से आपको करना है और एरो सिलेक्ट करते ही Quiz आया। टाइम शुरू हो चुका है। इस Quiz में साउंड भी है, आप सुनकर भी आंसर दे सकते हैं और साथ में आपको ऑप्शन चूज करके एरो से आगे बढ़ना है नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेगा, उसके ऑप्शन को चूज करके एरो से आगे बढ़ना है। इसी तरह से आपको 254 क्वेश्चंस मिलेंगे जो ऑब्जेक्टिव हैं। इनमें आपको एक आंसर को पिक करके एरो से आगे बढ़ते जाना है। ये सारे क्वेश्चन योग, पर्सनालिटी और डेली लाइफ से रिलेटेड हैं, जो यूजफुल भी हैं डेली लाइफ से। तो जब 20 मिनट का टाइम एंड होने लगेगा तब ऑटोमेटिकली Quiz एंड हो जाएगा, या आप अगर इन 20 मिनट में 250 क्वेश्चन के आंसर दे देंगे तो यहाँ पर समरी आ जाएगी। इसके बाद आपको कोर्स की रेटिंग देना है, तो स्टार दे करके आप रेटिंग दे सकते हैं और नीचे इन पॉइंट्स पर टिक करना है, जो आपको पसंद आए हैं उन पर टिक करना है और फिर सबमिट करना है। यहाँ आ गया थैंक यू और पीछे कॉन्ग्रेचुलेशन है, इसे क्रॉस किया। आप यहाँ अपने आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो अकाउंट डैशबोर्ड पर आ जाएंगे और सबसे नीचे कोर्स का स्टेटस मिलेगा। यहाँ पर क्लिक करते हैं या रिफ्रेश किया तो पेज पर आ गया एक मैसेज कि आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया है और सिर्फ सेवन डेज में certificate आपको मिल जाएगा आपके कॉन्टैक्ट पर, यानी आपके ईमेल पर। तो कोर्स कंप्लीट होने के सिर्फ एक हफ्ते में वैल्यूएबल certificate आपको मिल जाएगा ईमेल पर। यहाँ पर कोर्स प्रोग्रेस भी 100% है, 100% कोर्स होना बहुत ज़रूरी है certificate के लिए। Certificate का स्टेटस जानने के लिए आप कभी भी अपने अकाउंट डैशबोर्ड पर आ सकते हैं, प्रोफाइल पर क्लिक करके फिर डैशबोर्ड में नीचे जाकर के आपको डिटेल मिल जाएगी। तो अब यहाँ लिखा है कि कोर्स कंप्लीट हो चुका है और यहाँ ये भी मेंशन है कि रिफ्रेश कीजिए डेली पेज को। अगर एक हफ्ते के बाद ईमेल पर certificate ना आए तो आप यहाँ हेल्प ऑप्शन में हेल्प ले सकते हैं, certificate मिल जाएगा। और वैसे certificate आने की डिटेल अकाउंट पर भी नोटिफिकेशन बेल पर आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ से दीक्षा के मेन पेज पर जाकर और भी कई सारे कोर्सेज कर सकते हैं। यहाँ आपको डिजिटल टेक्स्ट बुक मिल जाएंगी जिसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और यहाँ क्लिक करके आप ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ढेर सारे कोर्सेज हैं, यहाँ से आप फिल्टर कर सकते हैं, यानी बोर्ड, मीडियम, क्लास सिलेक्ट करके कोर्स देख सकते हैं और सेम स्टेप से जो अभी हमने किया उसी सेम स्टेप से आप सारे कोर्सेज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इस कोर्स के अलावा भी कई सारे कोर्सेज कर सकते हैं। आपका अकाउंट भी बन चुका है और आपको कुछ दिनों में certificate भी मिल जाता है। अगर नहीं मिलता है तो आप हेल्प ऑप्शन से हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, bye bye दोस्तों।